हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में कि जो अपने कॉम्पिटिटिव exams होते हैं उसके अंदर जो गेस वर्क होता है यानी जो तुक्केबाजी होती है वो रियल में काम करती है या नहीं करती, अगर करती है तो कैसे करती है। तो देखिए, actually yes it do, it works, but intelligent guess works. यानी सिर्फ डायरेक्टली तुक्का मारना हमेशा ही नुकसान करता है, लेकिन अगर आपको इंटेलिजेंट Guessing आता है तो ऐसे केस में it can work. तो देखिए, दो तरह के exams की बात हम कर रहे हैं। पहले तो वो टाइप ऑफ exams हैं जिनमें नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं। अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो obviously you have to guess, intelligent हो या ना हो you have to guess. लेकिन हम मेनली उस exams की बात कर रहे हैं जो आजकल ज़्यादातर exams हैं जिनमें नेगेटिव मार्किंग है। अब नेगेटिव मार्किंग है तो उसके भी एक्चुअली दो टाइप्स होते हैं। या तो जैसे एक क्वेश्चन है, let us से एक क्वेश्चन है, इसके चार मार्क्स हैं, और अगर चार मार्क्स हैं और फिर इसका वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है, तो ऐसे केस में ये नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा नहीं होती। लेकिन अगर एक क्वेश्चन के मार्क्स जस्ट थ्री हैं और ऐसे केस में अगर वन थर्ड है तो नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा हो जाती है। यानी चार मार्क्स में तो एक मार्क कटना is okay, लेकिन थ्री मार्क्स में एक मार्क कटना बहुत ज़्यादा होता है। यानी एक तरह से यहाँ पे twenty five percent negative marking है और यहाँ पे thirty three point three percent negative marking है। अगर कभी भी किसी भी पेपर में थ्री मार्क्स और उसके बाद एक मार्क नेगेटिव है तो ऐसे केस में कभी भी Guessing ना करें। In fact I will not recommend even intelligent guessing in these cases. लेकिन अगर फोर मार्क्स हैं और ऐसे केस में वन फोर्थ यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट नेगेटिव मार्किंग है तो you must do intelligent guessing. ठीक है, सबसे पहले हम टाइप वन की बात करते हैं, यानी उन स्टूडेंट्स की बात करते हैं जिनके पास नॉलेज है, यानी वो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर पा रहे हैं। तो देखिए, अपने पास चार ऑप्शन है, let us say A B C and D. अब मान लीजिए हमें नॉलेज है और उस बेसिस पे हमने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए हैं, let us say B and C हमने एलिमिनेट कर दिए हैं और उसके बाद ए और डी हमारे पास ऑप्शन बचा है। अब ऐसे केस में ए और डी में हम छांट नहीं पा रहे हैं कि कौन सा है, और यहाँ पे क्वेश्चन के मार्क्स कितने हैं, चार। तो ऐसे केस में ऑब्वियसली ए और डी में कोई तो आंसर है, यानी फिफ्टी परसेंट आपके सक्सेस के चांसेस होंगे। ओके, और अगर इनकेस नेगेटिव हो भी जाता है तो ओवरऑल आपका नेगेटिव मार्किंग कितना होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो इतने चांस तो आपको लेने पड़ेंगे, इतना चांस लेना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका अटैम्प्ट काफ़ी कम हो जाएगा। तो यहाँ पे ए और डी में आप कोई भी एक को टिक कर सकते हैं, इसको बोलते हैं intelligent guessing after option elimination. Option को एलिमिनेट करें और अगर दो ऑप्शन आए तो ज़रूर आप गेस वर्क ज़रूर करें, that will help you a lot.
टाइप टू में मैं उन स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ जिनको एग्जैक्टली नॉलेज नहीं है और वो क्वेश्चंस उनको आ नहीं रहे हैं और still they want to guess. I will recommend कि ऐसे केस में गेस नहीं करना चाहिए, पर still if they want to do it तो ऐसे केस में आप कोशिश कीजिए कि देखिए अगर क्वेश्चन में ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव या नन ऑफ द अबव, तो आप clearly none of the above को एलिमिनेट कर सकते हैं। बहुत कम चांसेस होते हैं कि जो एग्जामिनर वो ऐसा क्वेश्चन बनाए जिसमें कोई भी ऑप्शन आंसर ना आए, ऐसे बहुत कम चांसेस होते हैं और ऑल ऑफ द अबव के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो ऐसे आप छांट सकते हैं। लेकिन आई विल रिकमेंड कि अगर खासकर प्लस थ्री और माइनस वन की मार्किंग है तो इस तरह का कभी भी जुगाड़ आपको नहीं करना चाहिए, इससे आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। सो गाइज ओवरऑल मैंने क्या बताया आपको कि आप इंटेलिजेंट Guessing कर सकते हैं, यानी जिसमें आपको नॉलेज है उसमें ऑप्शन को एलिमिनेट कीजिए और उसके बाद अगर दो ऑप्शंस ही आपके पास रिमेनिंग है तो आप इंटेलिजेंट गेस का वर्क कर सकते हैं। और ख़ासकर अगर प्लस फोर माइनस वन है तब तो ज़रूर इसका यूज़ करें, प्लस थ्री माइनस वन में भी यूज़ कर सकते हैं अगर दो ही ऑप्शन आपके पास बचे हैं। ओके गाइज, आई होप इस वीडियो ने आपको हेल्प किया होगा to decide whether the guess really work in exams और not. And please do us one fair favour as well, जो हमारा एनी टाइम पढ़ाई अकेडमी का फेसबुक का पेज है तो please do like it and please do give a honest rating on that so that we can reach much more audience. Okay guys, thanks for your love and support.